नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4Win में। रात के 10 बजे का है साथ और आई करते हैं CTET PAPER 2 की बात। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कर रहे हैं CTET की तैयारी तो हमारा Study4Win है सभी चैनल्स पे भारी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रश्न यानी पेडागॉजी के क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं, चाइल्ड डेवलपमेंट के क्वेश्चंस। ऐसे ही क्वेश्चंस आपके CTET में आए हुए हैं और ये आपके प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस हैं। तो बिना कोई देरी के जल्दी से शुरू करते हैं आज की अपनी ये क्लास, क्योंकि हर बार की तरह ही है क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण। तो यहाँ पे ऊपर आप देख रहे हैं निर्देश आपको दिया है कि प्रश्नों के उत्तर आपको सही या सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनकर देना है। तो क्वेश्चन पहला है, सृजनात्मकता को इन चारों में से किसकी अवधारणा से संबंधित माना जाता है? आपको क्वेश्चन के आंसर अपने आप देने हैं और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए। तो फर्स्ट का आपका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, विविध सोच। सृजनात्मकता मतलब विविध सोच की अवधारणा। क्वेश्चन टू है, किसी भाषा के स्वीकृत ध्वनि संयोजनों को इसके किस नियमों के अंतर्गत बताया जाता है? तो ऑप्शंस पढ़िए और फटाफट से आंसर कर दीजिए कि राइट क्या होगा, किसके नियम के अंतर्गत जो है हम किसी भी भाषा के स्वीकृत ध्वनि संयोजनों को रखते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ, ध्वनि संबंधी नियमों के अंतर्गत रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो ऐसी स्थिति को कहते हैं, ऐसी स्थिति को क्या कहते हैं? थर्ड का आंसर कर दीजिए कि जब हमारी सोचने की क्रिया किसी भी भाषा द्वारा जो इफेक्ट होती है, प्रभावित होती है, तो ऐसी स्थिति को हम कहते हैं भाषा निर्धारित। ऑप्शन फर्स्ट जो है आपका सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, अपने अनुभवों और सुझावों के आधार पर उपकरणों में खराबी के कारण की परिकल्पना का परीक्षण कर रवि उपकरण की मरम्मत करता है। वह उपयोग करता है, वह किस चीज़ का उपयोग करता है जब वो उपकरण की मरम्मत करता है? तो आंसर कर दीजिए फटाफट से किसका वो उपयोग कर रहा है। तो वो उपयोग कर रहा है कलन विधि का। ऑप्शन फर्स्ट जो है वो आपका राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, दिव्या अक्सर निर्देशित कार्यों को छोटे-छोटे हिस्सों में विभाजित कर आसान बना लेती है। वह उपयोग करती है, वह किसका उपयोग करती है? जब भी उसको कोई भी क-, काम दिया जाता है तो उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लेती है, तो वो किस चीज़ का उपयोग कर रही है? तो आंसर जो है आप लोग अपना बता दीजिए क्या है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू, द्वितीयक विश्लेषण विधि का वो जो है उपयोग कर रही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पुरुष और महिला की भूमिकाओं का निर्धारण समाज करता है, यह कथन बताता है। यह कथन क्या बताता है कि पुरुष और महिला की जो भूमिकाओं का निर्धारण है समाज करता है, यह कथन क्या बताता है? इस टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं, कई बार आए हुए हैं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन थर्ड, लैंगिकता एक सामाजिक अवतरण है, यानी समाज ने ये बनाया है कि ये पुरुष है, ये स्त्री है, ये काम करेगा, ये काम करेगा। तो ऑप्शन थर्ड जो है करेक्ट है। ग्रेडिंग, कोडिंग, अंकन और क्रेडिट संचय प्रणालियाँ किसके उदाहरण हैं? ये जो कुछ आपको उदाहरण दिए गए हैं, ग्रेडिंग, कोडिंग, अंकन, क्रेडिट संचय किसके उदाहरण है? फटाफट से ऑप्शन पढ़ के अपना राइट आंसर कर दीजिए, किसके हैं ये उदाहरण।
तो ये आपके उदाहरण हैं अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणन विधि के। ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि का आकलन शिक्षकों की सहायता करता है, किस चीज़ में सहायता करता है, क्या करने में सहायता करता है? तो वो सहायता करता है अधिगमकर्ताओं के प्रदर्शन का रिकॉर्ड रखने में। ऑप्शन फोर्थ जो है वो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, समावेशी शिक्षा के सिद्धांत पर आधारित है, किसके सिद्धांत पर आधारित है जो समावेशी शिक्षा है वो बताना है। तो बताइए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, CTET में जो है कई बार आता है। तो ये आपकी आधारित है समता एवं समान अवसर के सिद्धांत पे आधारित। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया था? आंसर बताइए, 1995, 1999, 2016 या 1992। तो ये आपका हुआ था 2016 में लागू। दिव्यांगजन पहले विकलांग कहा जाता था, फिर उनको जो है नाम दिया गया दिव्यांगजन। तो ऑप्शन थर्ड सही है। व्यक्तिगत विविधताओं वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए ऐसे विद्यालय होने चाहिए जहाँ शिक्षक, जहाँ शिक्षक जो है क्या करे, किस प्रकार के विद्यालय होने चाहिए। ऑप्शन पढ़ लीजिए और आंसर कर दीजिए कि किस प्रकार के विद्यालय होने चाहिए जहाँ पे जो है व्यक्तिगत विविधताएं रखते हो बच्चे। तो विद्यालय होने चाहिए विशिष्ट व्यक्तिगत विविधताओं वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रशिक्षित हों, जो शिक्षक क्या हो उनको जानते हो कि कैसे पढ़ाना है। तो ऑप्शन टू करेक्ट है। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकारों को सुनिश्चित करता है। कितने वर्ष के बच्चों की? तो ये तो क्वेश्चन जो है सभी को आना चाहिए, कॉमन क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू, छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा। विविध अधिगमकर्ताओं के लिए सुगम्य स्वरूपों में शिक्षण अधिकार सामग्रियां प्रदान करने का तात्पर्य किससे है? तो इसका तात्पर्य है अधिगम की सार्वभौमिक संरचना। ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। स्वजागरूकता एवं संज्ञानात्मक क्षमताओं का नियंत्रण, जैसे योजना बनाना, समीक्षा करना, संशोधन करना इत्यादि किसमें अंतर्निहित है? तो ये आपके अंतर्निहित है संज्ञान बोधन में। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। जब बच्चे जो है वो प्राप्त की गई सूचनाओं की व्याख्या करने के लिए अपने अनुभवों के आधार पर सोचते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, किस प्रकार का हम उसे सोच कहेंगे, किस प्रकार का उसे हम चिंतन कहेंगे? तो उसे हम कहेंगे सृजनात्मक सोच या सृजनात्मक चिंतन। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। अधिगमकर्ताओं को व्यक्तिगत क्षमता के आधार पर उनकी कठिनाइयों के विभिन्न स्तरों को ध्यान में रखते हुए पढ़ाने की विधि को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है विभेदी अनुदेशन, यानी विविधताओं के आधार पर निर्देशित करना, अनुदेशन करना, पढ़ाना। फोर्थ करेक्ट ऑप्शन। प्रतिपालन अधिगम एक विशिष्ट चरण है जो अधिगम के किस चरण का पूर्ववर्ती है, यानी इसके पहले आता है, उसके बाद जो है हम प्रतिपालन अधिगम करते हैं। तो सेवनटीन का राइट आंसर है सामान्यीकरण, ऑप्शन थर्ड। जनजोग का यह मानना है कि संज्ञान और भाव होते हैं, किस प्रकार के होते हैं, जनजोग का यह मानना है।
तो राइट आंसर है कि संज्ञान और भाव जो स्वतंत्र होते हैं। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। पहले से सीखे हुए कार्यों में सुधार लाने के लिए शिक्षक बच्चों को प्रदर्शन देकर सिखा रहा है। वह शिक्षण की कौन सी विधि को प्रयोग कर रहा है? तो वो प्रयोग कर रहा है अवलोकन विधि को। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। क्वेश्चंस अगर पसंद आ रहे हैं दोस्तों, आपको लग रहा है कि हाँ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आपको फटाफट से जो है लाइक कर देना है, वीडियो को शेयर भी कर देना है। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो जो है Study4Win को बिना सब्सक्राइब किए हुए और बिना बेल आइकन को प्रेस किए हुए मत जाइएगा, क्योंकि आपको मिलने लगेंगे बेल आइकन को प्रेस करते ही वीडियोस के नोटिफिकेशन और, और भी हमारे जो इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड होते हैं हमारे चैनल पे आपके रोज़गार से संबंधित हैं, लाइव क्लासेस हैं, तो उसके भी नोटिफिकेशन आपको मिलने लगेंगे। नोट्स भी आप प्राप्त कर सकते हैं, उसके लिए भी मैं आपको भी बताऊंगा वीडियो में आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, मैनन और जेनिस के अनुसार निर्णय लेने वाले बच्चे समस्या का विश्लेषण करते हैं, विकल्पों की सूची बनाते हैं और इसके फ़ायदे और नुकसान के प्रत्येक पहलू पर विचार करते हैं। तो उसका व्यवहार प्रस्तुत करता है, क्या प्रस्तुत करता है? तो वो प्रस्तुत करता है सतर्क। ठीक, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। एक समस्या सुधारक बच्चा विचार के आधार पर कथनों की सच्चाई या संभावना का मूल्यांकन करता है, किन विचारों के आधार पर? तो तार्किक विचार के आधार पर। ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। जिस दिए गए कार्य को करते समय बच्चे स्वयं आनंद लेते हुए अनुभव प्राप्त करते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है ड्रिल और अभ्यास कार्य। ऑप्शन फोर्थ सही है। बहुसंवेदी शिक्षण अधिगम की प्रविधि में अधिगम संवर्धन हेतु दृश्य, श्रव्य, स्पर्श और किस प्रकार की संवेदनाओं का एक साथ प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है गति बोधक संवेदनाएं। शरीर के केंद्रीय भाग से परिधियों या अग्रांगों की ओर का विकास दर्शाता है, क्या दर्शाता है? 24 का आंसर है आपका ऑप्शन फर्स्ट, विकेंद्रीकृत विकास के सिद्धांतों को। स्कूल बच्चों के समाजीकरण की एक ऐसी संस्था है जहाँ जहाँ पे क्या होता है, तो ऑप्शन पढ़िए और आंसर कर दीजिए। तो स्कूल एक ऐसी संस्था है समाजीकरण की जहाँ प्रमुख स्थान स्कूली बच्चों का होता है, यानी बच्चों को जो है वो प्राथमिकता दी जाती है, बाल केंद्रित शिक्षण होता है। नोट्स के लिए आप जो हमारा नंबर है nine four nine six three six nine three five six, इस पर आप जो है व्हाट्सएप कर सकते हैं और पा सकते हैं ऐसे ही बेहतरीन नोट्स और पीडीएफ जो आपकी तैयारी को देंगे एक नया आयाम और मजबूती। तो जल्दी से नंबर घुमा दीजिए और अपनी सफलता की चाबी पा लीजिए। 26 है, जब आप एक शिक्षक समूह से जुड़ जाते हैं और अपने समूह के अन्य लोगों की तरह पोशाक धारण करने लगते हैं तो आप प्रदर्शन कर रहे हैं, किस चीज़ का प्रदर्शन कर रहे हैं? तो आप प्रदर्शन कर रहे हैं समूह की पहचान का। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। किसी वस्तु के स्थायित्व की अवधारणा पियाजे के विकास के किस चरण में प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है आपके संवेदी गामक चरण में, संवेदी गामक अवस्था में। व्यक्तिगत शिक्षा कार्यक्रम की योजना किस संदर्भ में बनाई जाती है? किस संदर्भ में बनाते हैं? तो ये बनाते हैं बाल केंद्रित शिक्षा कार्यक्रम में, यानी जहाँ पे क्या बालक ही शिक्षा के लिए प्रमुख केंद्र होता है।
किन महीनों की आयु के बीच अधिकांश बच्चे शब्दों को मिलाकर छोटे-छोटे वाक्यों में बोलना शुरू कर देते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, अठारह से चौबीस महीने के बालक होते हैं वो शब्दों को मिलाकर जो है छोटे-छोटे वाक्य बोलना शुरू कर देते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है, इस तरीके के ही तीस क्वेश्चन आपके जो है CTET PAPER 2 में आते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, यही लेवल रहेगा। तो आपको जो है काफ़ी अच्छे से पढ़ाई करनी है, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लेना है, डेली जो है क्लास को ज्वाइन करना है और आप जो है हमारे साथ ही तैयार कर सकते हैं, कहीं कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। तो इसका आंसर कर दीजिए, बुद्धि लब्धि या आईक्यू की अवधारणा दी गई थी, किसने दी थी? तो ये जो है दी थी आपकी बिने के द्वारा। ऑप्शन फर्स्ट जो है वो आपका करेक्ट है। तो ये आपके बाल विकास शिक्षा शास्त्र की आज की आपकी क्लास यहीं ख़त्म होती है। आशा है मुझे आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर करना है, नंबर मैंने आपको बता दिया है, उस पर आपको कांटेक्ट करना है और नोट्स आपको कैसे मिलेंगे, एक छोटी सी फ़ीस देनी है, दो सौ रुपये फ़ीस है, पूरा प्रोसीजर आपको पता चल जाएगा और सारे नोट्स आपको एक बार में ही मिल जाएंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, videos live class mock test देते रहिए। सभी को मेरा एक प्यार भरा नमस्कार, शुभ रात्रि, जय हिंद, जय Bharat, all the very best.